मेरे परिवारजनों, आप सभी जानते हैं कि अगले साल लोकसभा के लिए चुनाव होने जा रहे हैं। ये भी तय है कि तीसरी बार केंद्र में फिर एक बार भाजपा की सरकार बनने जा रही है। madhya pradesh का विकास तेज हो सके, इसके लिए मुझे यहां भी स्पीड ब्रेकर नहीं चाहिए, ब्रेक लगाने वाले नहीं चाहिए, रिवर्स गियर लगा के बैठे हुए लोग नहीं चाहिए। मुझे तेज तर्रार भाजपा की सरकार चाहिए ताकि मैं अपने सपने पूरे कर सकूं। एक इंजन केंद्र सरकार का, एक इंजन राज्य सरकार का, मिलकर राज्य के विकास को डबल ताकत दे रहे हैं और तभी डबल तेजी से विकास होता है। वरना जहां कांग्रेस की भ्रष्ट सरकार बनती है वहां क्या हाल होते हैं। आज आप देश भर में देखिए, जहां उनको मौका मिला है क्या बर्बादी करके रखी है। कांग्रेस की सरकारें सिर्फ झगड़े में उलझी रहती हैं, जनता के लिए उनके पास समय ही नहीं होता है, गोटी बिठाते रहते हैं। अब राजस्थान में साढ़े चार साल कांग्रेस ने, आप देख लीजिए, अखबार निकाल के देख लीजिए, साढ़े चार साल पूर्ण बहुमत मिला था, चौबीसों घंटे उसने उसको काटा, उसने उसको काटा, वो उसको गिराएगा, वो उसको गिराएगा, इसी में खेल चलता रहा, लड़ाई लड़ते रहे, दो गुट लड़ाई लड़ रहे। अभी कर्नाटका देखिए, अभी छह महीने हुए हैं, छह महीने के भीतर भीतर क्या हो रहा है, वहां के मुख्यमंत्री को पता नहीं है कि वो कब तक सीएम रहेगा। हर दिन खबर आती है अब वो बनने वाला है, फिर आता है नहीं वो नहीं वो बनने वाला है, और हर कोई सीएम बनने के दावे ठोकते रहते हैं। कर्नाटका में विकास ठप है, जनता परेशान है। यहां एमपी में तो अभी अभी टिकट बटे हैं, लेकिन हो क्या रहा है, कपड़े फाड़ कंपटीशन है। नेता एक दूसरे के कपड़े फाड़ रहे हैं और औरों को भी कह रहे हैं तुम उसके कपड़े फाड़ो, वो कहते हैं तुम उसको कपड़े फाड़ो। ये कांग्रेस का चरित्र है।
Congress में एक नेता को दूसरे से लड़ाया जाता है ताकि यहां आप लड़ते रहो और दिल्ली वाले न्यायाधीश बन करके नामदार अपनी दुकान चलाते रहे। साथियों, Congress सिर्फ अपने नेताओं के स्वार्थ पर ही टिकी है। जहां जहां Congress आती है वहां सत्ता का अहंकार, अपराध की बोलबाला, अनाप शनाप लूट, भ्रष्टाचार, तुष्टीकरण, माफिया राज, यही उनकी पहचान, यही सब कुछ फलता फूलता है। हमने कभी कल्पना भी नहीं की थी कि भारत में कोई सरेआम गला रेत कर गर्व से जश्न जश्न मनाएगा। सोचा था कभी आपने? लेकिन ये Congress शासित राजस्थान में हुआ है। इसलिए madhya Pradesh को दूसरे राज्यों के अनुभवों से सबक लेते हुए बहुत सतर्क रहने की जरूरत है। मेरे परिवारजनों, ये वो पावन धरा है जहां आचार्य शंकर को गोविंद भगवत पाद के रूप में गुरु की प्राप्ति हुई थी। हमारे ऋषियों मुनियों ने भारत के लिए तब बहुत तप किया था। उन्होंने देश के अलग अलग कोनों को आपस में जोड़ा था। लेकिन आज Congress क्या कर रही है? सत्ता की भूखी Congress आज समाज को बांटने के लिए साजिशें रच रही है, भ्रम फैला रही है, झूठ बोल रही है। Congress लो, लोगों को बांटकर वोट की फसल काटना चाहती है। madhya Pradesh के लोगों को madhya Pradesh के उज्जवल भविष्य के लिए, हमेशा हमेशा के लिए ये तोड़ने वाली, बांटने वाली विचार को जमीन दोस्त कर देना है। दोस्तों, Congress को कहीं खड़े नहीं होने देना है। Congress को रोकने के लिए madhya Pradesh के लोगों का एकजुट रहना बहुत जरूरी है।